आगे है Computerized Tax Liability Calculation. अब टैक्स के अंदर हमारे पास दो टाइप के टैक्स होते हैं, डायरेक्ट टैक्स और इनडायरेक्ट टैक्स, पता है अपने को, है ना। डायरेक्ट टैक्स के अंदर क्या है, income earned by the individual and the corporate entities, the burden to deposit tax on the excesses on the themselves। जो टैक्स लायबिलिटी उनको खुद पे करनी होती है, चाहे वो इंडिविजुअल हैं या कंपनीज हैं या फर्में हैं, फर्मों के नाम पे या बंदों को जितने भी टैक्स पे करने होते हैं, इनकम टैक्स है, वेल्थ टैक्स है। Personal income tax is levied by the central government. Income tax is levied accounting the individual income, like the individual earns income up to the 3 lakh, तो there is no income tax. हालांकि रेट अभी चेंज हो गई है, बुक्स हो सकता है कि पुरानी भी हो तो देख लेना। तो 3 लाख की इनकम तक अपने को कोई टैक्स नहीं है, तो देख लेना। इनडायरेक्ट टैक्स जो लगते हैं मैन्युफैक्चरिंग पर, सेल पर, कंजम्पशन पर, सर्विसेज के ऊपर, ये हमारे पास बर्डन है कलेक्ट करने के। बर्डन भी होता है, कलेक्ट भी होता है, डिपॉजिट भी होता है सेलर्स के ऊपर, ठीक है। और कभी कभी ये डायरेक्ट इनडायरेक्ट भी हमारे पास लगते रहते हैं, इनडायरेक्ट वे के अंदर चलते रहते हैं। तो फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर ये जीएसटी की बात कर रहे हैं, हमारे पास TDS का टॉपिक भी है। TDS के अंदर क्या है हमारे पास, tax deduction at the source, collecting income tax from the जो भी एसएससीज होते हैं, ठीक है, जो भी अपने पास काम करते हैं उनका जो TDS हम काट लेते हैं, लगा लो कि वो, तो TDS is a tax deducted from the third parties deducted by the payer. कौन काटता है, मान लो एम्प्लॉयर काट लेता है। मान लो किसी पर्सन ने अपने को सैलरी पे करनी है, एम्प्लॉयर है मान लो वो, तो एम्प्लॉयर हमारा सैलरी काट लेता है टैक्स की फॉर्म में थोड़ी सी, तो वो हो गया TDS, क्योंकि जहां पे हम काम करते हैं वहां पर भी हमारा टैक्स कट जाता है, तो उसको बोलते हैं tax deducted at the source. मतलब जिस जगह पे हम काम कर रहे हैं उसी जगह पे हमारा टैक्स कट गया, that's it tax deducted at source, ठीक है। एंड ये हमने को डिपॉजिट कराना होता है, कुछ स्पेसिफाइड बैंक्स होते हैं एक स्पेसिफिक पीरियड तक वहां पर। तो TDS की सबसे खास बात क्या है, इसको कैलकुलेट करना, देखना सिंपल है और यूजर फ्रेंडली है, इजी है Tally ERP 9 के अंदर काम करना, ट्रैकिंग रखना, इनकी रिकॉर्ड्स को मेंटेन करना, कंप्यूट करना, डिडक्शन करना, या बुकिंग के अंदर इसको एक्सपेंसेस के फॉर्म में लिखना, फुल पेमेंट करना, मैनेज करना, जो फॉर्म 16A है उसको, मल्टी पार्टी प्रिंटिंग भी होती है, स्पेसिफिक पीरियड का भी होता है, TDS सर्टिफिकेट भी जनरेट हो जाता है, TDS आउटस्टैंडिंग रिपोर्ट होती है, ई-TDS भी है, ये सारे के सारे हमारे पास जनरेट हो जाते हैं। चाहे वो TDS सर्टिफिकेट है, चाहे वो TDS आउटस्टैंडिंग रिपोर्ट है, TDS कितना लेना देना है, या ई-TDS है, इलेक्ट्रॉनिक TDS है, ये सारा का सारा हो जाता है। तो ये कंसोलिडेट कर लेता है TDS सर्टिफिकेट को जो एनुअल रिपोर्ट के साथ। तो अब बात आता है कि ये TDS का Setup क्या है। TDS के अगर अपने को ऑप्शन एक्टिवेट करने हैं तो कैसे करने पड़ेंगे, सिंपल सी बात है। तो गेटवे ऑफ टैली के ऑप्शन पे जाना, जो हमारा फीचर्स का ऑप्शन होगा वहीं पे जाना, और हमारे ये वाला जो मेन ऑप्शन है स्टैच्यूटरी एंड टैक्सेशन का, इसी ऑप्शन को आप एक्टिवेट कर लेना। तो जब आप एक्टिवेट करोगे तो वो आपसे पूछेगा कौन सी कंपनियां करना है, तो आप जो कंपनी सिलेक्ट करोगे तो कंपनीज की लिस्ट आपके सामने आ जाएगी। तो जिस भी कंपनी का करना है वो कंपनी का लिस्ट आप खोल लेना, पासवर्ड लगा हुआ तो पासवर्ड एक्टिव कर लेना।
इसके बाद अपने को ये विंडो खुल जाएगी स्टैच्यूटरी एंड टैक्सेशन के नेम से। तो यहां पर अपने पास काफी सारे ऑप्शन हैं। यहां पर पूछ रहे हैं कि क्या आपको जीएसटी एक्टिवेट करना है, वैल्यू एडेड टैक्स है, एक्साइज है, सर्विस टैक्स है, ठीक है, जो भी टैक्स है, पेरोल स्टैच्यूटरी है, collection at the source है, या enable tax deducted at the source है, TDS है, ये सारे ऑप्शन आपसे पूछ रहा है। बट हम बात कर रहे थे सिर्फ TDS की, हम बात कर रहे थे क्योंकि TDS की, तो TDS की ऑप्शन को क्या करना है, अपने को यस करना है। TDS की डिटेल को अगर हमको बाद में चेंज करने की जरूरत भी है, अपने को अल्टर वाला ऑप्शन भी एक्टिवेट करना है, तो यहाँ पर एक सेकंड एक यस और भी है, तो दोनों के दोनों ऑप्शन को क्या कर देना, यस कर देना। तो यहाँ पर जो भी कंपनी का आइडेंटिफिकेशन नंबर है तो वो भी डाल देना, कंपनी का पैन कार्ड नंबर है, कंपनी का CIN number है, वो डाल देना। तो वो डालने के बाद आपको एक्सेप्ट वगैरह करने के लिए बोलेगा, उसके बाद आप चाहो तो एक्सेप्ट करा लेना। तो ये सारी की सारी इंफॉर्मेशन डालने के बाद आप एंटर कर देना या सेव कर लेना या वाई पे क्लिक कर देना। फिर है अगर अपने को टैक्स का TDS का टैक्स लेजर क्रिएट करना है तो कैसे करेंगे, वही सिंपल से ऑप्शन हमको पास करके जाने हैं। Gateway of Tally, accounting information, ledger create, कौन से हेड में डालेंगे, सिंगल लेजर के अंडर में, तो ये देख लेना। तो यहां पर आपका जो नेम हो जाएगा लेजर क्रिएशन का, उसको क्या बोल देंगे, TDS। और जो टाइप ऑफ ड्यूटी या टैक्स का नाम आएगा वो TDS के अंडर में आने वाला है, ठीक है। तो ये नेचर ऑफ पेमेंट कैसी होगी, ये अदर देन the salary है, ठीक है। तो इसके अंदर अपने को ये सारे के सारे ऑप्शन देख लेने हैं। तो यही वाली बातें यहाँ पर को फिर से रिपीट कर रहा है, कौन से हेड में डालेंगे, कौन सा टाइप होगा, कौन सी कैटेगरी होगी, TDS type of nature alternation, तो ये वाली स्क्रीन भी अपने आप को शो हो जाएगी अगर आपने कुछ चेंजेस करने हैं, क्योंकि TDS के अंदर आपने कुछ चेंजेस करने हैं तो ऐसा ऐसा हो सकता है। इंटरेस्ट अदर देन सैलरी, तो यहाँ पर सेक्शन है, पेमेंट का कोड है, रेट है कितने परसेंटेज के है, एग्जम्पशन लिमिट कितनी है, ये सारी की सारी बातें आप जो भी आप फिल करना चाहते हो फिल कर दो। उसके बाद अपने को डिटेल को सेव करना है तो वाई पे एंटर या सीधा एंटर आप दबा देना। फिर है create a party ledger account. किसी भी पार्टी का अगर आपको लेजर अकाउंट क्रिएट करना है जो TDS रिलेटेड था तो वो सारे के सारे आप क्रिएट कर सकते हो। वैसे ही है ये जैसे हमने पहले किया है, गेटवे ऑफ टैली पे अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन पे जाना, लेजर क्रिएट करने हैं सिंगल लेजर के अंडर में। तो यहाँ पर जिस भी पर्सन का अगर आपको क्रिएट करना है तो उस पर्सन का नेम आप लिख लेना। अब पर्सन का नाम जैसे इन्होंने लिखा हुआ है अनिल कुमार, कौन से हेड में आएगा, क्रेडिटर के हेड में है। तो ये सारी की सारी इंफॉर्मेशन जो आपने डालनी है उसको लेकर आप सारा का सारा डाल देना इंफॉर्मेशन। इंफॉर्मेशन डालने के बाद आपको सेव करना है, सेव कर देना।
ठीक है, इंडिविजुअल है, TDS है, पेन नंबर है, जो भी है आपको डालना है और उसके बाद सेव कर देना। इसी तरह से अपने पास एक एक्सपेंस का लेजर है। एक्सपेंस क्या होता है? Expense is the cost incurred on the earning profit from the business. तो business spend money for the operation of the business, buying goods for the production, giving cost of labour, spreading the offering expense, accounting cost, freight, ये सारे के सारे इसके अंदर, चाहे वो बाइंग सेलिंग के कॉस्ट है, खर्चे हैं, सारे के सारे इसके अंदर आ सकते हैं। तो इसको क्रिएट करने का क्या ऑप्शन है? गेटवे ऑफ टैली के ऑप्शन पे जाना, अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन पे जाना, लेजर पे जाना और अपने को क्या कर देना, सिंगल लेजर के अंडर में इसको वो क्रिएट करना है। तो लेजर जब क्रिएट करोगे तो अपने को ये स्क्रीन डिस्प्ले होगी। तो यहाँ पर जैसे इंटरेस्ट का नाम इन्होंने दे दिया, अब इंटरेस्ट किसी को लेना है देना है तो इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस की बात है। तो इंटरेस्ट मान लो अपने को पे करना है तो इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के हेड में आएगा, तो यहाँ डाल देना। तो मान लो अपने को सिंगल लेजर क्रिएट करना है तो इंटरेस्ट का नाम दे दिया, इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के अंडर में है। सेट क्या किया, इस TDS payable applicable तो एप्लीकेबल कर देना, ऑप्शन को अपने को एप्लीकेबल कर देना। तो ये क्या होगा, interest other than salary, nature of payment के अंडर में। उसके बाद क्या कर देना, इसके अंदर इंफॉर्मेशन को सेव कर देना, वाई क्लिक कर देना। फिर अब अपने पास जो नेक्स्ट ऑप्शन है वो है Create TDS voucher. वाउचर को अपने क्रिएट करना है। अभी कौन सा वाउचर है, TDS voucher. तो TDS वाउचर क्या है, कंप्यूट करने में काम आता है, TDS का अमाउंट कंप्यूट करने में, ठीक है। तो क्रिएट ए जर्नल वाउचर, तो इसके लिए अपने को जो शॉर्टकट की यूज करनी होती है वो है F7। तो इससे हमारा TDS का वाउचर क्रिएट हो जाता है। तो TDS का वाउचर जब आपने क्रिएट करना है तो सिंपल सी बात है, सिंपल अकाउंटिंग वाउचर्स पे जाना, F7 पे क्लिक करना है, जर्नल का ऑप्शन है, तो वहां पे अकाउंटिंग वाउचर्स क्रिएशन का आपके पास ऑप्शन आ जाएगा। तो वहां पर जर्नली से बात इस तरह से आप लेजर को क्रिएट कर देना। तो इंटरेस्ट लेजर सारे के सारे जो भी नेम थे, अनिल कुमार के नेम से TDS का लेजर है, जो भी नरेशन है, जो भी आप लिस्ट देखना चाहते हो उस अकॉर्डिंग आप सारा डिटेल डाल देना, नरेशन लिख देना, उसके बाद सेव कर देना। फिर इसी तरह से हमारे पास है TDS का डिपॉजिट वाउचर, TDS का डिपॉजिट वाउचर। तो TDS जब अपने को पेमेंट करनी होती है तो दो पेमेंट पे जाएगा, तो अपने को कहां पे जाएगा, ये अकाउंटिंग वाउचर के अंदर F5 के अंदर, ठीक है। तो अकाउंटिंग वाउचर क्रिएशन स्क्रीन हमारे पास शो हो जाएगी। तो अपने को दबाना है S button, start button मतलब, तो उसके अंदर आएगी स्टैच्यूटरी पेमेंट, मतलब जो गवर्नमेंट की रूल्स एंड रेगुलेशन के अकॉर्डिंग जो हमको पेमेंट करनी ही होती है। तो अपने को स्टैच्यूटरी पेमेंट की एक स्क्रीन हमारे पास सामने आ जाएगी जिसका फिगर हमारे सामने लिखा हुआ है, ये स्क्रीन अपने पास आ जाएगी। तो जब आपने को टैक्स पे करना होता है, TDS पे करना होता है, जो भी पे करना होता है, तो उसके लिए अपने को डिटेल दिखानी है कि वो पेमेंट आपके कौन से बैंक पे जाने वाली है। तो जो भी आपके पास डिटेल्स होंगी वो सारी की सारी डिटेल आप डाल देना। तो यहाँ पे टैक्स का टाइप डाल देना, ठीक है, टैक्स का टाइप के अंदर आप क्या डाल देना, सिलेक्ट TDS। तो TDS आप कौन से कौन से टाइम पीरियड के डाल रहे हो, उसके अंदर कौन सा सेक्शन है, ये रेजिडेंट है उसके रेजिडेंशियल स्टेटस डाल देना, कौन से बैंक में जाएगा, ठीक है, तो ये सारी डिटेल डाल देना। तो जो भी पार्टिकुलर से डाल देना, पेमेंट की टाइप कौन सी है, अमाउंट कितना है, इसके अंदर सारी की सारी डिटेल को आप यस कर देना। उसके बाद क्या कर देना, अपना पेमेंट का जो वाउचर है कंप्लीट कर देना। जब पेमेंट का वाउचर आप क्रिएट कर दोगे, सारी डिटेल आपने डाल दी, नरेशन वगैरह डालना है तो नरेशन वगैरह डाल दो। उसके बाद क्या कर देना, डिटेल्स को पूरा सेव कर देना। सेव करने के लिए अपने को क्या करना है, वाई पे क्लिक करना है, तो ये सारा का सारा अपना एक्सेप्ट हो जाएगा। तो ये बेसिकली हमारे पास ये वो टॉपिक्स थे जो हमारे टैली के अंदर आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग थे। ओवरव्यू फॉर्म के अंदर हमने सारा का सारा टॉपिक स्टडी कर लिया है। और फिलहाल मार्केट के अंदर इसकी बुक भी है, अगर आप इसकी बुक कोई मार्केट पे देखना चाहते हैं Tally ERP 9 के अंदर, और